गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल virtuous में। अब जितने लोग भी ये वीडियो देख रहे हैं, ये वो स्टूडेंट्स हैं, वो कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने SBI clerk mains की फाइनल लिस्ट में नाम जिन्हें नहीं मिला है, फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ है। अब ये वीडियो बनाने का मेरा पर्पस था, आप में से बहुत सारे जो स्टूडेंट जो रेगुलरली मेरी क्लास अटेंड करते हैं उनमें से काफ़ी लोगों का मैसेज है कि सर सिलेक्शन नहीं हुआ, बहुत मेहनत की थी, काफ़ी एक्सपेक्टेशंस थी इस रिजल्ट से, मुझे भी और मेरे परिवार को भी बहुत ख़राब लग रहा है। अब आगे का सफ़र क्या रहेगा, कैसे मैं तैयारी कर पाऊँगा या कर पाऊँगी, पता नहीं है मुझे। तो उन लोगों के साथ कुछ कुछ बातें मैं करना चाहता हूँ, उनके लिए, उनके मोटिवेशन के लिए कुछ बातें मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा, लॉजिकली भी और मोटिवेशन वाइज भी। सबसे पहले बात कर लेते हैं लॉजिकल वाइज। पहला मेंस एग्ज़ाम था इस साल का, नहीं आरबीआई असिस्टेंट मेंस को अगर निकाल दें तो जो जनरल जो बैंक के एग्जाम्स रहते हैं उनमें SBI clerk mains का फर्स्ट रिजल्ट था, नहीं सिलेक्शन हुआ। क्या सारे के सारे नोटिफिकेशंस ख़त्म हो चुके हैं? क्या सारे के सारे मेंस के एग्ज़ाम आप दे चुके हैं? बिल्कुल भी नहीं। I B P S R R B P O का एग्ज़ाम अभी बचा है मेंस के लिए, क्लर्क मेंस का भी एग्ज़ाम बचा है, I B P S P O mains का भी एग्ज़ाम बचा है, I B P S clerk mains का भी बचा है, SBI PO का प्री और मेंस दोनों बचा है। तो यार इतनी सारे, इतने सारे एग्जाम्स बचे हैं और पहले ही सेटबैक पे आप हार मान जाएंगे। जब इस मैदान पे आप उतरे थे, बैंक एग्जाम्स की प्रिपरेशन का जब सोचा था, ये सोच के उतरे थे ना कि एक नहीं सर कई अपॉर्चुनिटीज मिलेगी। अब कई अपॉर्चुनिटीज मिलेगी तो कई चांसेस भी तो हैं आपके पास। जस्ट because पहले फ्रंटियर पे पहले एग्जाम में सेटबैक मिल जाएगा, बाकी सारी तैयारी अब आप पूरी तरह से छोड़ दोगे। यार ये प्रैक्टिकली कहाँ से वायबल है, कहाँ से लॉजिकल है ये कि इतने सारे एग्जाम्स की जो आप तैयारी कर रहे थे, जस्ट because पहले एग्जाम्स में, पहले एग्जाम में आपने क्लियर नहीं किया तो बाकी सबकी भी प्रिपरेशन छोड़ दें। बहुत ही क्रूशियल टाइम है दोस्तों, ये बात अच्छे से सुन लो, बहुत ही क्रूशियल टाइम है कि अब आप कैसे रिएक्ट करते हो। जस्ट because एक एग्जाम में सिलेक्शन नहीं हुआ है तो आगे क्या प्रिपरेशन हम छोड़ दें, आगे तैयारी उतने अच्छे से ना करें। जो इतने महीनों की जो मेहनत थी, एग्री करता हूँ मैं, एक्सपेक्टेड था कि सर इस एग्ज़ाम में क्लियर कर लेंगे, बहुत मेहनत की थी, एग्ज़ाम भी अच्छा गया था, बट स्टिल नहीं, नहीं आया, कोई बात नहीं। मेरे जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं वो कोई बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्टूडेंट्स नहीं है। मैं बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स को देखता हूँ जो not selected थे, not selected हैं, पर क्लास में उनसे ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर सकते, करते थे, रेगुलरली अच्छा परफॉर्म करते थे, पर किसी कारणवश से नहीं हो पाया। यार कुछ दिन ऐसे होते हैं जो हमारे नहीं होते हैं। अब इसका मतलब ये थोड़ा ना है कि जो भी आगे के जो एग्जाम्स होंगे वो दिन भी हमारे नहीं होंगे, बिल्कुल होंगे, पर हमें क्या करना है, मेहनत से पीछे नहीं हटना। अब ये जो सेटबैक मिला है इससे पॉजिटिव एनर्जी लेनी है।
खुद में इतना जोश भर देना है कि कोई गुंजाइश ही ना बचे ना सिलेक्शन की, तभी आप विनर्स कहलाओगे। अब यहाँ पर जो हार मान के बैठ जाएंगे, अब मैं जानता हूं एक सेटबैक है, इतनी जल्दी बाउंस बैक करना थोड़ा डिफिकल्ट रहता है। आज का दिन ऑफ लीजिए, रिलैक्स कीजिए, सोचिए कि आगे और क्या करने की जरूरत है, कहाँ कमी रही थी, खुद से पूछिए इस बात को कि कहाँ पर था, कौन सा सेक्शन था जहां पर मैं थोड़ी सी और मेहनत कर लेता या कर लेती तो शायद आज मेरा भी उस लिस्ट में नाम होता। तो वही चीज करनी है कल से। आज आज के लिए ऑफ लीजिए, कल से जितनी तैयारी हम आज तक करते आए हैं उससे भी ज्यादा करेंगे, फुल जोश के साथ करेंगे। और सर क्लर्क में नहीं होना हमें, हमें तो पीओ बनना है, हमें तो और अच्छा जॉब चाहिए। हमारी किस्मत में ये था ही नहीं, हमारे लिए तो भगवान ने इससे बहुत अच्छी चीजें सोच रखी है। हमारा इस बार पीओ में सिलेक्शन होगा। और scorecard के लिए थोड़ा सा वेट कीजिए, वहां पर आपको आइडिया लगेगा वैसे टू बी ऑनेस्ट कि कितने मार्क्स से आप रहे, कौन से सेक्शंस में आपसे चूक हुई, तो बेटर एनालिसिस scorecard के बाद आप कर पाएंगे। अभी से डिप्रेस होने का, डिमोटिवेट होने की क्या जरूरत है यार। क्या पता point two five, point five, एक दो मार्क्स ही रह गए हो, क्या पता कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत सिली मिस्टेक, कुछ थोड़ी बहुत एडजस्टमेंट की जरूरत है और फाइनल सिलेक्शन आपका होता। तो अभी एग्जाम्स काफी बाकी हैं, जी जान हमें लगा देनी है, पूरी कोशिश करनी है कि अब ये जो थोड़ी सी जो चूक रह गई थी, थोड़ी सी जो कमी रह गई थी, उसे इस बार पूरा करना है। नेक्स्ट जो एग्जाम देने जाएंगे तब तक ये कमी पूरी हो जानी चाहिए और आगे के सर सारे के सारे एग्जाम्स आपके बहुत ही बढ़िया जाएंगे, समझ रहे हैं? तो आज की क्लासेस इसलिए मैंने बाकी क्लासेस ऑफ इसलिए रखी है कि कोई बात नहीं, प्रोसेस होने दीजिए रिजल्ट को, टाइम लगता है प्रोसेस होने में, इतनी मेहनत की है, कुछ घंटे तो दीजिए सर, बिल्कुल आपको कुछ घंटे दिए, पर कल से मैं ये एटीट्यूड नहीं चाहता हूँ स्टूडेंट से, स्पेशली मेरे स्टूडेंट से जो रेगुलरली क्लास अटेंड करते हैं। यार आप लोगों की प्रिपरेशन मैं देख रहा हूँ, जो सेलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं वो कोई दूसरे ग्रह से नहीं आए हैं, आपके जैसे स्टूडेंट्स हैं, उनकी जो प्रिपरेशन जो रही है आपके लेवल की ही रही है प्रिपरेशन। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट थे जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ और मैं एक्सपेक्ट कर रहा था उनका सिलेक्शन होगा। बस यार कई बार हो जाता है, कई बार हमारा दिन नहीं रहता है, इसका मतलब ये थोड़ा ना कि आगे भी कभी नहीं रहेगा, बिल्कुल रहेगा। और प्रिपरेशन हम स्ट्रॉन्ग करेंगे और अच्छे से करेंगे और आने वाले जितने भी एग्जाम्स हैं सभी को क्लियर करने की पूरी कोशिश करेंगे, ठीक है। अब यार मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको देता हूँ। जब भी मैं डिमोटिवेट होता हूँ, मुझे सेटबैक मिलता है लाइफ में, एग्जाम के टर्म्स में, जैसे बैंक एग्जाम्स के टर्म्स में तो मैं रिलेट करना मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि मैंने जब तैयारी की थी तो फर्स्ट टाइम में SBI PO और IBPS PO दोनों क्लियर हुआ था। IBPS PO मैं नहीं गया था क्योंकि एसबीआई में तब तक ज्वाइनिंग आ गई थी एज अ पीओ। पर इससे पहले भी मैंने बहुत एग्जाम्स दिए हैं और उनमें मेरे को फेलियर देखने को मिला है। बाकी पीओ के बाद जॉब छोड़ने के बाद भी बहुत सारी चीज़ें जो मैंने करने की कोशिश की उनमें मुझे छोटे-छोटे सेटबैक्स देखने को मिले। पर यही तो टाइम है यही तो आपके कैरेक्टर की, यहीं पर तो मेन टेस्टिंग की जा रही है कि भाई यहाँ पर आप टूट जाएंगे या और उभर के निकलेंगे। तो हमें क्या करना है, और उभर के निकलना है। आज आज आप रिलैक्स कीजिए, रेस्ट कीजिए और कल से पूरी जी जान लगा देंगे। यार लॉजिकली सोचो ना, इमोशनली सोच नहीं पा रहे, कोई बात नहीं है सर, परेशान है, समझ आता है। जब इमोशनल पूरा का पूरा प्रोसेस कर लो ना सारी चीजों को, लॉजिकली बैठ के सोचना, यार ये तो एक ही था, अभी तो सारे के सारे एग्जाम्स बाकी हैं, ये तो बेवकूफी हुई ना कि एक के पीछे सारे के सारे आगे के एग्जाम्स में खराब कर दूं। नहीं करना है ये, ठीक है। और जाने से पहले आपसे मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा, कल से प्रिपरेशन रूटीन को फिर से स्टार्ट करो। कुछ ही दिनों में SBI PO pre है, वो एग्जाम खराब नहीं होने देना है, उसमें उल्टा इससे और जोश लेना है ना कि करना ही है अब तो सर, करके ही दिखाना है, कुछ भी हो जाए इस साल इस सीजन में ही जॉब लेना है। हाँ जी, अब जाने से पहले कुछ लाइनें हैं जो मैं हमेशा पढ़ा करता था जब भी let down feel करता था, डिमोटिवेटेड फील करता था, डिप्रेस फील करता था, वो कुछ लाइनें आप लोगों के लिए भी है, पढ़िएगा, मुझे उम्मीद है इससे आपको भी जोश मिलेगा। हरिवंश राय बच्चन बहुत ही फेमस कवि रहे हैं, फेमस पोइट हैं, जिनकी ये कुछ लाइनें हैं जो मैं हमेशा पढ़ा करता हूँ जब भी मुझे let down feel करता है। आ, आप भी ज़रूर पढ़िए और इससे आपको भी बहुत जोश मिलेगा। और कल से मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ जितने भी मेरे स्टूडेंट्स जो रेगुलरली वॉच करते हैं वो सभी के सभी कल की क्लास में मुझे देखने चाहिए, ठीक है। बाकी टेंशन मत लो, कुछ ही दिनों में scorecard आ जाएगा, उसे अच्छे से एनालाइज करो, आ, देखो कि कहाँ कहाँ कमी रही थी और उस कमी को अपने को क्या करना है, पूरा करना है, ठीक है। चलिए दोस्तों, now that's all for today session. Good night, take care.